अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आज हम डिस्कस करेंगे लीवर के फ़ंक्शंस को। सो, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है major homeostatic functions of liver. आपकी बुक में एक टेबल दिया गया है जिसमें लीवर के फ़ंक्शंस बताए गए हैं। आज हम ये इस टेबल को डिस्कस करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट टेबल है और आपको ऐसा लॉन्ग क्वेश्चन भी आ सकता है ये और शॉर्ट में भी आ सकता है। सो आपने कंप्लीट वीडियो देखनी है।
लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ वाले बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके।
तो चलें अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। इस टेबल के एक साइड पर आपको फ़ंक्शंस दिए गए हैं, लीवर के फ़ंक्शंस, और दूसरी साइड पर इफ़ेक्ट्स दिए गए हैं, इफ़ेक्ट्स ऑन होम्योस्टेसिस, यानी लीवर के जो फ़ंक्शंस हैं उनका होम्योस्टेसिस पर क्या इफ़ेक्ट होता है।
लीवर का सबसे पहला फंक्शन है सिंथेसिस। लीवर नाइट्रोजनस वेस्ट को सिंथेसाइज करता है like ammonia, urea, uric acid को। और ये किस में हेल्प कर रहा है? ये एक्सक्रीशन में हेल्प कर रहा है, किडनी को, किडनी की हेल्प कर रहा है वेस्ट वेस्ट प्रोडक्ट्स रिमूव करने में, ठीक है। इसके अलावा लीवर जो है वो कुछ कुछ प्रोटीन सिंथेसाइज करता है, प्लाज्मा प्रोटीन्स जो कि ब्लड के अंदर होती हैं, लाइक फिब्रिनोजिन और प्रोथ्रोम्बिन। और इन प्रोटीन्स का क्या इफ़ेक्ट है कि ये दोनों जो हैं वो ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करती हैं। ब्लड क्लॉटिंग क्या होती है? जैसा कि कभी आपको कोई ज़ख़म हो जाए तो आपको पता है कि वहाँ से ब्लीडिंग होती है और कुछ देर के बाद वो ब्लीडिंग रुक जाती है। वो किसकी वजह से है कि वहाँ पर एक क्लॉट सा बन जाता है जिसकी वजह से ब्लीडिंग रुक जाती है। सो ये दोनों प्रोटीन्स जो हैं ये ब्लड क्लॉटिंग में हेल्प करती हैं। इसके अलावा प्रोटीन है albumin, egg white. Egg white is totally albumin. So ये जो प्रोटीन एल्ब्यूमिन है ये किस में हेल्प करती है? Maintain the osmotic balance of blood. Blood के ऑस्मोटिक बैलेंस को जो है वो मेंटेन रखती है। ब्लड में सल्यूट और वाटर की कंसंट्रेशन को बैलेंस रखती है। इसके अलावा है बाइल। लीवर जो है वो बाइल को सिक्रीट करता है और बाइल आपको पता है डाइजेस्टिव जूस होता है जो कि गॉल ब्लैडर में स्टोर होता है। लीवर इसको सिक्रीट करता है और ये हेल्प करता है डाइजेशन में, फैट्स की डाइजेशन में। तो ये किस में हेल्प करता है? इमल्सिफिकेशन में। इमल्सिफिकेशन हम कहते हैं break down of fats. So ये हेल्प करता है emulsification of fats in small intestine. इसके अलावा लीवर बनाता है लिपिड्स, कोलेस्ट्रॉल और लिपोप्रोटीन्स वगैरह, और ये सब हेल्प करते हैं एनर्जी स्टोर करने में हेल्प करते हैं और सेल मेम्ब्रेन को मेंटेन करते हैं और ब्लड केमिस्ट्री को रेगुलेट करते हैं। सो, ये तो होगी सारी फॉर्मेशन, सारी सिंथेसिस। लीवर इन सब चीज़ों को सिंथेसाइज करता है और इनके जो इफ़ेक्ट्स हैं होम्योस्टेसिस पर वो भी हमने डिस्कस कर लिया। आगे हम बात करेंगे स्टोरेज की कि लीवर जो है वो किन किन चीज़ों को स्टोर करता है।
सबसे पहले अगर हम बात करें स्टोरेज की तो लीवर जो है वो आयरन को स्टोर करता है और आपको पता है कि आयरन जो है वो हीमोग्लोबिन का कंस्टिट्यूएंट है। सो आयरन जो है वो हेल्प करता है ऑक्सीजनेशन ऑफ टिश्यूज़ में, यानी टिश्यूज़ को ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है as a constituent of haemoglobin. इसके अलावा लीवर जो है वो ग्लाइकोजन को भी स्टोर करता है
और ग्लाइकोजन जो है वो किसमें हेल्प करती है? एनर्जी स्टोर करने में, एनर्जी रिजर्व करने में। इसके अलावा लीवर का नेक्स्ट फंक्शन है कन्वर्जन। लीवर कन्वर्जन भी करता है। अब हम देखते हैं कि कौन कौन सी कन्वर्जन करता है। लीवर जो है वो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करता है और ग्लाइकोजन को जो है वो ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। जब ब्लड में ग्लूकोज लेवल ज़्यादा हो जाता है और इंसुलिन नहीं बन पा रही होती तो लीवर जो है वो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करके अपने अंदर स्टोर कर लेता है। और ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कब कन्वर्ट करता है? जब बॉडी को ग्लूकोज की ज़रूरत होती है, यानी ब्लड में शुगर लेवल बहुत कम हो जाता है तो ये अपने अंदर स्टोर हुए ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देता है। और इसका इफ़ेक्ट है एनर्जी स्टोरेज एंड यूज़। इसके अलावा लीवर जो है वो रिसाइकलिंग भी करता है। ये ओल्ड रेड ब्लड सेल्स को रिसाइकल करता है और अगेन हेल्प करता है ऑक्सीजनेशन ऑफ टिश्यूज़ में, टिश्यूज़ को ऑक्सीजन प्रोवाइड करने में। इसके अलावा लीवर का जो लास्ट फंक्शन है वो है डिटॉक्सिफिकेशन। तो लीवर जो है वो डिटॉक्सिफिकेशन भी करता है। हमारी बॉडी में बहुत से हार्मफुल केमिकल्स होते हैं, पॉइजन्स होते हैं जो कि हमारी बॉडी में फूड्स, ड्रग्स, एडिटिव्स के ज़रिए चले जाते हैं। तो लीवर जो है वो उनको डिटॉक्सीफाई करता है और ये किडनी की हेल्प करता है वेस्ट डिस्पोजल को रिमूव करने में, टॉक्सिन्स को रिमूव करने में। सो, ये सारे लीवर के फंक्शंस हैं, synthesis, storage, conversion, recycling, detoxification वगैरह। होप सो आपको क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियोस को लाइक करें और अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें।